Hi friends, this is Manish Singh from sharefreak.in. Kashi part two में आपका स्वागत है। uh, हमने डिस्कस किया था कि Kashi, Kotak, Axis, SBI, HDFC and ICICI bank के बारे में मैं आपको technical and openintrest levels बताऊंगा, जहां पर आप, जहां पर option chain का uh, आपको लेवल्स मिलेगा, तो सारे हम डिस्कस करेंगे। तो ये पार्ट टू है जिसमें हम AXIS BANK के बारे में डिस्कस करेंगे। कोटक लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया है, इसके बाद के वीडियो में SBI, HDFC और ICICI कवर करेंगे। So let's start Axis Bank for the technical and derivativedata.
AXIS BANK पहले हम लाइन चार्ट को ही देख लेते हैं, वो एक लेवल आपको क्लियर दिखेगा। ये 1639, 1640 के पास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। ब्रेकआउट मिला था आपको 1672, सॉरी, 16, नॉट 16, 600, 639 के पास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। 670 के पास एक सपोर्ट मिल रहा है। ऊपर आपको 700 के ऊपर निकला था, बट 700 का लेवल जो है उसको तोड़ दिया और टूटने के बाद ये नीचे की तरफ आया है। अभी, अभी चार्ट में देखेंगे, ये जो लेवल है बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, जो six eighty four, six eighty four point four five है। ये एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। उसके बाद नेक्स्ट लेवल जो है अराउंड सिक्स सेवेंटी टू सेवेंटी के पास आ रहा है, ठीक है। तो एज पर चार्ट six eighty, six eighty two eighty four एक सपोर्ट है, फिर six seventy two seven, seventy two एक सपोर्ट है। ये सारे नंबर फ्यूचर के चार्ट हैं। तो फिर ये जो है resistance है, आपको सेवन, सेवन थर्टी टू resistance है। अब हम डेटा में देखेंगे कि एक्चुअली डेटा में क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है। AXIS BANK का डेटा देखेंगे अगर, तो 700 को ब्रेक किया था, 700 को मार्क कर लेते हैं। फिर 680 के पास जाकर सपोर्ट ले रहा, लेने की कोशिश कर रहा है। द-, वो सपोर्ट ले रहा है नहीं ले रहा है, like it will be like, हम लोग देखेंगे अभी डेटा में। और उसके नीचे 670, ऊपर में हाई गया था 730 के पास, राइट। तो अभी इसको देखते हैं, सबसे पहले 700 को जो ब्रेक किया उसको देखते हैं। 700 पे कॉल राइटिंग है, कॉल राइटिंग है, call trades two thousand twelve call writing open है और इधर में 935, मीन्स इतने ट्रेड्स ओपन है कॉल साइड में शॉर्ट में, जो 700 को बहुत स्ट्रॉन्ग resistance की तरह काम करेगा, ठीक है। उसके बाद नीचे के लेवल पे 680 पे देखेंगे, 680 पे एक सपोर्ट दिख रहा है मेरे को एज पर डेटा। यहाँ पे put put writing is greater than the call writing with respect to previous previous one. Like यहाँ पर पाँच पाँच सौ कुछ है 690 पे, यहाँ भी 500 कुछ है, तो 690 पे भी बहुत, 690 पे भी बहुत स्ट्रॉन्ग फाइट है AXISBANK को। तो ये 690, 600, 6, 690, 700 जो लेवल है ये एकदम स्ट्रॉन्ग resistance की तरह दिख रहा है। अभी सबसे इम्पॉर्टेंट है एक्सिस को कि 680 को, 680 के पोजीशन को होल्ड करना। उसके बाद 670 का देखेंगे, 670 पे भी कुछ डेटा उतना ज़्यादा नहीं दिख रहा है, बट यहाँ पर हम देख सकते हैं कि बहुत सारे जो शॉर्ट थे कॉल पुट साइड में वो अनवाइंड हुआ है। तो यहाँ पे वीकनेस थोड़ा दिख रहा है, मतलब यहाँ पे थोड़ा पैनिक है कि लाइक 670 के नीचे भी हम जा सकते हैं, ठीक है। उसके नीचे 650 का लेवल है, 650 पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिख रहा है मेरे को, 650 के पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिख रहा है। तो एज पर डेटा 700 के ऊपर जाना थोड़ा टफ लग रहा है। अगर उसके ऊपर टिकता है तो ये सारे जो शॉर्ट्स है ये रिस्क पे आ जाएँगे, और अगर ये सारे शॉर्ट्स रिस्क पे आ गए, अगर इसके ऊपर टिक गया 700 के ऊपर, 700, 705, 10 के ऊपर, तो ये सारे शॉर्ट्स में से अनवाइंडिंग शुरू होगा, तो एक short covering, strong short covering आएगा, और जिसके कारण ये आराम से 750 तक भी जा सकता है। बट ये कब होगा? जब तक ये 700 के ऊपर होल्ड नहीं करता है। 700 के ऊपर होल्ड करने के बाद अपसाइड एक हम स्ट्रॉन्ग शॉर्ट कवरिंग की तरफ जा सकते हैं। अगर 700 होल्ड नहीं कर पाता है तो नीचे साइड में 680 का level, 680 टू 670 का लेवल है जो एक सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। अगर इसको ब्रेक करता है तो 650 का लेवल भी हम टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है कोटक के बारे में, राइट।
तो ये KOTAK BANK के बारे में हमने देखा और इसके, इसके, इसका लाइन चार्ट मैंने दिखाया था क्लियर व्यू कि ये लेवल से ये लेवल आप नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग जाते हैं।
Thanks for watching, watching Kashi part 2, where I have covered AXIS BANK. Uh, uh, kindly like, share and subscribe my channel. Thank you.